हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv coaching classes पर स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री चैप्टर थ्री में विद्युत रसायन जो है उसमें आज हम चर्चा करेंगे कुछ इंट्रोडक्शन के बारे में, कुछ बेसिक चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे कि विद्युत रसायन है क्या। और आज का मेन टॉपिक है जो वो विद्युत अपघट्य से संबंधित है और बेसिक चीज़ें हैं विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं, प्रबल विद्युत अपघट्य और दुर्बल विद्युत अपघट्य के बारे में डिफरेंस क्या है, तो इसको देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले देखते हैं विद्युत रसायन की परिभाषा। जैसा कि चैप्टर का नाम ही है विद्युत रसायन। अब विद्युत रसायन मतलब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। अब ये भी एक प्रकार का रसायन का शाखा है। इसके अंतर्गत हम क्या करते हैं कि विद्युत और उसमें रासायनिक घटनाओं से संबंधित है ना जो संबंध होता है उसका हम अध्ययन करते हैं। मतलब रसायन शास्त्र की एक प्रकार की शाखा है जिसके अंतर्गत विद्युत और रासायनिक घटनाओं के परस्पर संबंध का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसे हम कहते हैं विद्युत रसायन कहते हैं। ठीक है, या विद्युत रसायन कहलाती है। ये आप देख सकते हैं रसायन शास्त्र की वह शाखा जिसके अंतर्गत विद्युत तथा रासायनिक घटनाओं के परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है, विद्युत रसायन कहलाती है। जैसा कि आपके पास एक कोई सेल है, वोल्टी सेल है या गैल्वेनिक सेल है, कुछ भी सेल है, उसमें क्या होता है, रासायनिक अपक्रिया होता है, उससे संबंधित हम अध्ययन करते हैं तो वो किसके अंतर्गत आता है, विद्युत रसायन के अंतर्गत आता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंतर्गत आता है। ठीक है, जैसे आपका कोई रिएक्शन हो रहा है, ऑक्सीकरण या अपचयन हो रहा है, दो अवयव आपस में क्या कर रहे हैं, मिलकर संयोग करके एक नए पदार्थ का निर्माण कर रहे हैं, यौगिक की बात कर रहा हूं, तब उसमें जो अपक्रियाएं होती है वो रासायनिक अपक्रियाएं हैं और रासायनिक परिघटनाएं कहलाती है। तो यदि कोई भी रासायनिक परिघटना विद्युत से संबंधित है और उसका हम यदि अध्ययन करते हैं, ठीक है ना, तो वो कहलाता है विद्युत रसायन। ठीक है, तो विद्युत रसायन क्या है, रसायन शास्त्र की एक प्रकार की शाखा है जिसमें हम विद्युत तथा रासायनिक घटनाओं के परस्पर संबंध का अध्ययन करते हैं। क्लियर, ये तो हो गया विद्युत रसायन। अब इसके आगे आप थोड़ा सा धात्विक चालकता के बारे में समझें। देखिए, चालक क्या होता है, जिनमें विद्युत का चालन आसानी से हो जाए वो चालक कहलाता है। कोई भी पदार्थ है तो यदि उसमें विद्युत का चालन होता है तो चालक कहलाता है। अब धातु हमेशा विद्युत के सुचालक ही होते हैं। धातु की परिभाषा ही है कि जो ऊष्मा और विद्युत के सुचालक, चमकदार तथा अगाधवर्तनीता व तन्य गुण प्रदर्शित करते हैं वो धातु कहलाते हैं। तो धात्विक चालक क्या कहलाएगा, जिन पदार्थों में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक परिवर्तन नहीं होता वो कहलाते हैं धात्विक चालक। कहने का मतलब धातु है उसमें आसानी से धारा प्रवाहित होता है, किंतु उसमें रासायनिक में कोई परिवर्तन नहीं होता, उसके आंतरिक गुणों में कोई परिवर्तन नहीं होता, आसानी से एक सिरे से दूसरे सिरे तक विद्युत धारा का प्रवाह होता रहता है। तो ये कहलाता है धात्विक चालक, मतलब धातु से बना ही चालक है ना, यानी धात्विक पदार्थ है और वही चालक कहलाएगा क्या, धात्विक चालक। तो नॉर्मल परिभाषा देखिए, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, लेकिन ये बेसिक चीज जब पढ़ते हैं आप तो सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, इसके उदाहरण कुछ आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर इसको लिख दो कोबाल्ट, ठीक है, आयरन है, ठीक है, सिल्वर है। तो इस प्रकार से ये आगे अब देखिए विद्युत अपघट्य। विद्युत अपघट्य क्या है? अपघटन का मतलब होता है टूटना, और अपघटन से ही बना है अपघट्य। अपघटन का अर्थ होता है टूटना और अपघटन से ही बना है अपघट्य। तो वे पदार्थ जो विलयन या गलित अवस्था में आयन देते हैं विद्युत अपघटन अपघट्य कहलाते हैं। इसमें धारा प्रवाहित करने पर रासायनिक परिवर्तन होता है। देखिए थोड़ा सा समझना है, मैंने क्या कहा कि वे पदार्थ जिनका अपघटन होता है, है ना, वे क्या कहलाते हैं? विद्युत अपघट्य। देखिए जैसे आपके पास NaCl है, क्या है? NaCl है। जब इसमें अपन क्या करते हैं, धारा प्रवाहित करते हैं तो Na पॉजिटिव के रूप में और Cl नेगेटिव के रूप में ये अपघटित हो जाता है, टूट जाता है, ठीक है। इसके जगह कोई अन्य भी ले सकते हैं, जैसे आपके पास H2SO4 है, H2SO4 है, विलयन है, इस पर हम धारा प्रवाहित करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, H पॉजिटिव के रूप में और SO4 नेगेटिव के रूप में हो जाएगा, SO4 2 नेगेटिव के रूप में होता है, ठीक है। तो ये 2H पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि दो हाइड्रोजन है। तो ये जो आपस में आयन दे रहे हैं ना, ये आयन दे रहे हैं, तो इनमें क्यों आयन निकल रहा है? क्योंकि इनमें अपघटन हो रहा है, ठीक है। तो एक प्रकार के विद्युत अपघट्य कौन से पदार्थ कहलाएंगे? वे पदार्थ जो विलयन या गलित अवस्था में, कहने का मतलब उसमें जब धारा प्रवाहित करते हैं तो विलयन या गलित अवस्था में क्या करते हैं, आयन देते हैं, वो कहलाते हैं क्या, विद्युत अपघट्य। अब देखिए विद्युत अपघट्य भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो प्रबल विद्युत अपघट्य और दूसरा दुर्बल विद्युत अपघट्य। प्रबल मतलब जो पूर्ण रूप से आयनित हो जाए, आयनित हो जाए मतलब जैसे प्लस आवेश और माइनस आवेश या प्लस आयन और माइनस जो आयन से मिलकर बना हुआ है उस, उस पर विद्युत धारा प्रवाहित करने से पूर्णतः आयनित हो जाए, मतलब प्लस अलग हो जाए और माइनस अलग हो जाए, पूर्ण रूप से हो जाए और शीघ्रता से हो, क्या हो, शीघ्रता से हो, वो कहलाएगा प्रबल विद्युत अपघट्य। और दुर्बल विद्युत अपघट्य जो जलीय विलयन में कम आयनित होते हैं, आंशिक रूप से आयनित होते हैं, पूर्ण रूप से आयनित नहीं होते, वो कहलाते हैं दुर्बल विद्युत अपघट्य। तो आप लोग चार्ट बना लें और प्रबल विद्युत अपघट्य और दुर्बल विद्युत अपघट्य का डिफरेंस, ठीक है, लिख लें। एक साइड लिख लें प्रबल विद्युत अपघट्य और दूसरे साइड दुर्बल विद्युत अपघट्य। देखिए प्रबल विद्युत अपघट्य में क्या है कि इनका जलीय विलयन, इनका जलीय विलयन में पूर्णतः आयनन हो जाता है। मैंने पहले ही बताया कि जो प्लस और माइनस के रूप में पूर्ण रूप से टूट जाते हैं, है ना, अलग-अलग हो जाते हैं, तो वो जो अपघट्य हैं प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाएंगे। लेकिन दुर्बल विद्युत अपघट्य में क्या होता है स्टूडेंट, जलीय विलयन में कम आयनित होते हैं, मतलब आंशिक रूप से, पूर्णतः आयनित नहीं होते। क्लियर। दूसरा डिफरेंस है आपका, इनकी विद्युत चालकता अधिक होती है, किनकी, प्रबल विद्युत अपघट्य की। अब देखिए कोई भी विलयन है उसमें धारा कितनी मात्रा में प्रवाहित हो रही है वो किस पर डिपेंड करता है, आयन पर डिपेंड करता है। कोई भी पदार्थ या विद्युत अपघट्य पदार्थ जितनी मात्रा में अपघटन होगा, है ना, उस पदार्थ की जितनी मात्रा में अपघटन होगा उतना ही उसमें विद्युत धारा प्रवाहित होगी। क्यों? क्योंकि आयन पर ही डिपेंड करता है विद्युत धारा का प्रवाह होना। जितना आयन होगा उतनी ही तीव्रता से उस पर विद्युत का चालन होगा। तो जब प्रबल विद्युत अपघट्य हैं, आसानी से आयनित होते हैं, अधिक मात्रा में आयनित होते हैं, तो आयन की मात्रा अधिक होने के कारण इसमें विद्युत चालकता अधिक होती है। और दुर्बल विद्युत अपघट्य में अपोजिट होगा कि इस विलयन में विद्युत चालकता का मान कम होता है। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर लिखा हुआ है NaCl sodium chloride और ये पोटेशियम क्लोराइड है, ठीक है। C H three C double O H, C H three C O O H कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आपको लिखना है। यह है एसिटिक अम्ल, क्या है? एसिटिक अम्ल, और ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड। तो ये दुर्बल विद्युत अपघट्य है और ये प्रबल विद्युत अपघट्य है। अब इनको आपको समझना जरूरी है, क्योंकि चलिए देखिए आगे जब आप पढ़ेंगे, है ना, तो वहां पर बेसिक चीजें यही सब काम में आती हैं। तो इन बेसिक चीजों को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि प्रबल विद्युत अपघट्य, दुर्बल विद्युत अपघट्य क्या है। अब देखिए ये सारा जो नोट्स है ना, मैं आपको अवेलेबल करा दिया हूँ। जितने भी स्टूडेंट ले चुके हैं तो अच्छी बात है, जो नहीं लिए हैं तो कंटेक्ट नंबर आपको पता होगा nine six eight five two nine nine one four nine पर कंटेक्ट कर सकते हैं। लो कॉस्ट पर आपको दिया जा रहा है, पूरा चैप्टर का पीडीएफ आपको दिया जा रहा है, ठीक है। तो यदि आप पीडीएफ ले लेंगे तो आपकी तैयारी अच्छे से होगी। तो यही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, तो फिर चलते हैं। अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।